तो स्वागत है आप सभी का Gyapanacademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज है 14 फरवरी और कल है 15 फरवरी। मैं दोनों डेट पर क्यों आप लोग का ध्यान आकर्षित कर रही हूँ, इस वजह से क्योंकि आज तो खैर आप लोग जानते हैं कि हाँ वैलेंटाइंस डे है, लेकिन कल क्या है, 15 फरवरी के दिन क्या है? तो जी हाँ, आप लोग ये भी जानते होंगे कि कल है क्लास टेंथ वालों का एग्ज़ाम, यानी कि मैट्रिक परीक्षा जो है 15 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है और कल से जितने भी क्लास टेंथ वाले विद्यार्थी हैं एग्ज़ाम देना शुरू करेंगे। तो आप लोग बेहद समझदार हैं। आज वैलेंटाइंस डे है और कल है एग्ज़ाम डे, तो तैयारी किस चीज़ की होगी? तो नो डाउट एग्ज़ाम डे की तैयारी होगी। यानी कि आज वैलेंटाइंस डे के दिन वैलेंटाइंस डे की तैयारी करने के बजाय हम लोग करेंगे एग्ज़ाम डे की तैयारी, यानी कि कल की तैयारी। और इतना ज़बरदस्त अंदाज में तैयारी होगी ना आज कि कल का एग्ज़ाम आप लोग एकदम फोड़ कराएंगे। आप लोगों को एक बात और पता होनी चाहिए कि पहला दिन यानी कि 15 फरवरी कल जो एग्ज़ाम है ना वो उर्दू सब्जेक्ट का ही एग्ज़ाम है। सोचिए, एग्ज़ाम की शुरुआत हमारे सब्जेक्ट से हो रही है, एकदम धुआंधार, मतलब स्टार्टिंग बहुत ज़बरदस्त है। और आप लोगों को टारगेट लेकर चलना है उर्दू में 100 आउट ऑफ, मतलब 100 में से आप लोगों का कितना लाना है, 100 में से 99, मतलब 100 में 99 आप लोगों को एकदम टारगेट लेकर चलना है, क्योंकि पिछले बैच वाले जितने भी स्टूडेंट थे वो 100 में 98 तक लाए थे, तो आप लोगों का टारगेट 99 होना चाहिए और हो सके तो 100 कर दीजिए, यानी कि 100 आउट ऑफ 100, ठीक है। तो पहला दिन ही उर्दू सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है और काफ़ी एक्साइटेड है हम भी और आप लोग भी एक्साइटेड होंगे, थोड़े डरे सहमे होंगे, थोड़े घबराए हुए होंगे और थोड़े खुश भी होंगे कि कल से आप लोगों का एग्ज़ाम है। तो आज आप लोगों का एकदम धुआंधार तैयारी करना है और कल का एग्ज़ाम फोड़ कर आना है, एकदम ज़बरदस्त एग्ज़ाम देकर आना है। और हमारे, हमारे इस Gyapanacademy के टीम मेंबर, यानी कि हमारे तरफ से और हमारे Gyapanacademy के सभी टीम मेंबर की तरफ से आप सभी लोगों के लिए ढेर सारी दुआएं, ढेर सारा आशीर्वाद है। मैं गॉड से प्रे करती हूँ कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है ना एकदम ज़बरदस्त जाए, आप लोग के हाथ में इतनी शक्ति आ जाए, आप लोग के कलम में इतनी ताकत आ जाए कि आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर एकदम सही सही और ज़बरदस्त अंदाज में लिख कर आए और एग्जामिनर के कलम में भी इतनी ताकत हो कि वो आप लोगों को एक्स्ट्रा नंबर बढ़ा कर ही दे दे। तो ये तो हो गई ढेर सारी दुआएं और आशीर्वाद, लेकिन अगर आप मेहनत ही ना करें, तैयारी प्रिपरेशन ही ना करें, तो क्या ये काम आएंगी? सबसे बड़ा सवाल है। तो नहीं, साथ में आप लोगों को प्रिपरेशन भी, मेहनत भी करना होगा, तैयारी भी करनी होगी। तो एग्ज़ाम से पहले आप लोगों को क्या-क्या करना है आज के इस वीडियो में फुल्ली डिस्कस होने वाला है। 15 फरवरी जैसा कि कल उर्दू का एग्ज़ाम है, तो आज आप लोग क्या करेंगे, आप लोगों की पूरी प्लानिंग क्या है आज का, आप क्या करेंगे कि कल का उर्दू का एग्ज़ाम एकदम ज़बरदस्त जाए, इसी टॉपिक पर आज के इस वीडियो में एकदम विस्तार से चर्चा होने वाला है, फुल्ली डिस्कस होने वाली है। तो आप लोग स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए वीडियो को देखिएगा, हमारी बात को ध्यान से सुनना है, समझना है।
और उस पर अमल भी करना है। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Now without any delay let's go to start. लेकिन स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। फटाफट लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। लाइक तो बस एक बार किया जाता है, लाइक एक बार करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। आप लोग के पड़ोसी जितने भी हैं, रिश्तेदार हैं, मतलब छोटे बड़े भाई बहन दोस्त आप लोग के जितने भी हैं, चाहो तो आप शेयर कर दे ताकि सभी लोगों का भला हो, सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि बहुत ही अच्छी बात मैं बता रही हूँ, ठीक है ना। तो सबसे पहला मतलब आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को ये कहना चाहती हूँ कि जिस दिन जिस सब्जेक्ट का आप लोगों का एग्ज़ाम है ना, उसके एक दिन पहले उसी सब्जेक्ट की तैयारी करके जाना है आपको। ये बात हमारी जो है ना एकदम ध्यान से समझ लीजिए और सुन लीजिए और इस पर अमल भी कीजिए। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैं आप लोगों को बता रही हूँ, सबसे इम्पॉर्टेंट महत्वपूर्ण बात आप लोगों को बता रही हूँ कि जिस दिन जिस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होता है उसके एक दिन पहले उसी सब्जेक्ट की तैयारी करनी होती है। जैसे कि 15 फरवरी कल उर्दू का एग्ज़ाम है तो आज 14 फरवरी को आप केवल सिर्फ और सिर्फ उर्दू सब्जेक्ट की ही तैयारी करेंगे, उर्दू विषय की ही तैयारी करेंगे और किसी सब्जेक्ट की नहीं, ठीक है ना। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं कि जिस सब्जेक्ट में वो कमज़ोर रहते हैं, जैसे कि मान लीजिए मैथ, तो जिस दिन उनका जिस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम रहता है उसके एक दिन पहले उस सब्जेक्ट की तो तैयारी कर रहे होते हैं, लेकिन साथ में मैथ भी लेकर चलते हैं, मैथ भी देखते रहते हैं। लेकिन आप लोगों को ऐसा नहीं करना है। कल उर्दू सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है तो आज आप लोग उर्दू की ही तैयारी करेंगे और किसी भी सब्जेक्ट का नहीं। जी हाँ, आप लोग का पूरा फोकस उर्दू पर होना चाहिए, पूरा ध्यान आप लोग का आज उर्दू सब्जेक्ट पर होना चाहिए और बाकी सब्जेक्ट को अभी अलग रखिए, पेंडिंग में रखिए। अभी आज पूरा फोकस उर्दू पर कीजिए, ठीक है। और इसी तरह अगले दिन जिस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है, यानी कि 16 तारीख को जिस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम हो उसके एक दिन पहले यानी कि 15 तारीख को आप उसी सब्जेक्ट की तैयारी करेंगे। इसी तरह आप लोगों को हर सब्जेक्ट के साथ करना है, यानी कि जिस दिन जिस सब्जेक्ट का एग्जाम है उसके एक दिन पहले उसी सब्जेक्ट की तैयारी करनी है। इस तरह होता ये है ना कि सब कुछ आप लोगों के माइंड में रिफ्रेश हो जाता है। तो अब हम बात करते हैं कि कल उर्दू सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है तो आज आप लोग क्या करेंगे, आज आप लोगों की पूरी प्लानिंग क्या है। तो देखिए मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ आज आप लोग को क्या करना है, पूरा स्ट्रेटजी आज दिन भर का। मतलब कि ये नहीं कि कल एग्ज़ाम है तो आज पूरा रात भर जाग कर पढ़ाई करें, ऐसा भी नहीं करना है। नींद आप लोगों को पूरी लेनी है। आप रात को 10 बजे तक आराम से सो जाइए, 10 बजे तक पढ़ाई कीजिए, उसके बाद से सो जाइए। तो इस बीच आप लोगों को क्या करना है, देखिए मैं लिख भी दी हूँ। टास्क नंबर 1 है कि आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि एग्ज़ाम हॉल में कॉपी को कैसे लिखा जाता है, यानी कि आंसर शीट, जो कॉपी आप लोग को आंसर लिखने के लिए मिलेगा तो उसमें आंसर कैसे लिखा जाता है ये तो पता होना चाहिए ना। तो एग्ज़ाम हॉल में आंसर शीट लिखने का यानी कि कॉपी पेपर लिखने का एकदम 100% सही और सटीक तरीका मैं एक सेपरेट वीडियो में बता चुकी हूँ। अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। अभी जो वीडियो का टाइटल दिख रहा है ना, टाइटल पर क्लिक करेंगे ना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा, ठीक है। और उसी मतलब डिस्क्रिप्शन में ही सबसे ऊपर लिंक है एग्ज़ाम हॉल में कॉपी कैसे लिखें। लिंक पर क्लिक करेंगे, आप लोग को वीडियो मतलब वीडियो चलना स्टार्ट हो जाएगा। आप लोग स्टार्टिंग से लेकर अंत तक पूरा वीडियो को देखिएगा, क्योंकि उसमें एकदम हंड्रेड परसेंट सही और सटीक तरीका बताई हूँ। एग्ज़ाम हॉल में बोर्ड एग्ज़ाम के देने के दौरान कॉपी कैसे लिखा जाता है, चाहे हिंदी लैंग्वेज हो, उर्दू लैंग्वेज हो या फिर इंग्लिश लैंग्वेज हो, किसी भी सब्जेक्ट का एग्ज़ाम क्यों ना हो, आप किस तरह से आंसर शीट लिखेंगे, मतलब आंसर शीट में आंसर लिखेंगे, कॉपी यानी कि पेपर कैसे दिया जाता है, कैसे लिखा जाता है, ये मैं हंड्रेड परसेंट सही तरीका बताई हूँ। और ख़ास तौर से उर्दू सब्जेक्ट का कि उर्दू का पेपर कैसे लिखें, तो वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है ना। अब जो अगला टास्क है यानी कि अगला जो पॉइंट वो ये है कि उर्दू में ख़त लिखने का सही तरीका आप लोगों को पता होना चाहिए, क्योंकि आप लोग जानते हैं उर्दू के एग्ज़ाम में ऐसा तो हो ही नहीं सकता है कि ख़त लिखना ना आए। ख़त पक्का है कि आएगा आप लोग के एग्ज़ाम में, वो भी नहीं तो पाँच नंबर का। तो ख़त लिखने का एकदम 2024 का नया और लेटेस्ट और हंड्रेड परसेंट सही और सटीक तरीका मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। अगर आप वो भी वीडियो नहीं देखे हैं तो उसका भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, ठीक है ना, उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा। तो उर्दू में ख़त लिखना आप लोग सीख जाएंगे, ठीक है। हो सकता है कि आप लोग पहले से देखे हों तो एक बार फिर दोबारा देख लीजिएगा ताकि रिवीजन हो जाए। और फिर अगला पॉइंट है उर्दू में दरख्वास्त लिखने का तरीका आप लोग को पता होना चाहिए। तो उर्दू में दरख्वास्त यानी कि एप्लीकेशन कैसे लिखा जाता है, इसका भी मैं तरीका बता चुकी हूँ और इस वीडियो का भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, ठीक है। आप लोग क्लिक करेंगे, मतलब एक क्लिक करना है, आप लोगों को कहीं दूसरी जगह ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप ढूंढना भी चाहते हैं, मतलब यूट्यूब पर सर्च करना चाहते हैं, तो आप लिख दीजिए उर्दू में दरख्वास्त लिखने का तरीका बाई Muskaan mam, या फिर उर्दू में ख़त लिखने का तरीका by Muskaan ma'am. Muskaan ma'am में M U S K double A N, ठीक है, ये ज़रूर मतलब डबल ए रहता है। नॉर्मली सभी लोग सिंगल ए देते हैं, लेकिन हमारे नाम में डबल ए लगता है, तो बाई Muskaan mam. कुछ भी सर्च करना है आप लोगों को, जैसे कि class tenth Urdu objective marathon video by Muskaan ma'am, तो इस तरह से आप लोग सर्च करेंगे तो आप लोगों को मिल जाएगा वीडियो। तो इस तरह से आप दरख्वास्त वाला भी वीडियो देख लीजिएगा। और उसके बाद से उर्दू में मजमून यानी कि निबंध लिखने का भी तरीका मैं आप लोगों को बताई हूँ, और निबंध लिखने का तो आठ नंबर का आप लोग के एग्जाम में पूछा जाता है। तो मजमून लिखने का जो तरीका है ना, इसका एकदम मतलब जो ट्रिक होता है एकदम न्यू और लेटेस्ट, मतलब उस तरह का ट्रिक तो यूट्यूब पर कोई नहीं बताया होगा, इतना ज़बरदस्त ट्रिक बताई हूँ। और कौन-कौन से वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पर मजमून लिखने के लिए आप लोगों के एग्जाम में आ सकता है, वो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक उस वीडियो में बताई थी। तो अगर वो भी वीडियो नहीं देखे तो इस वीडियो का भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग देख सकते हैं, नहीं तो सर्च भी कर सकते हैं उर्दू में मजमून लिखने का तरीका बाई Muskaan mam, ठीक है। तो वीडियो आप लोग को मिल जाएगा, अभी लेटेस्ट वाला देखिएगा 2024 वाला, ठीक है। उसके बाद से अगला टास्क है कि क्लास टेंथ के उर्दू के ऑब्जेक्टिव का मैराथन वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा। अभी हाल ही में एक दो दिन हुआ, मैं आप लोगों को क्लास टेंथ के उर्दू का टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि उर्दू का जो दरख्शा का बुक है ना, पूरे बुक का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मात्र एक वीडियो में कंप्लीट कराई थी, जिसका मैं नाम रखी थी मैराथन वीडियो, यानी कि क्लास टेंथ के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मैराथन वीडियो, एक ही वीडियो में पूरा टेंथ क्लास का उर्दू का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट। तो ये वीडियो अगर आप लोग देख चुके हैं पहले से ही, तो फिर आज इस आज के दिन यानी कि जैसा कि आज आप लोगों को पूरी उर्दू की ही तैयारी करनी है, तो आज के आज के दिन जब भी, भी आपको समय मिले, रात में या फिर अब मतलब अभी ये वीडियो देखने के बाद, मतलब जब भी समय मिले आप लोग ये वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का रिवीजन करके जाइएगा। ये वीडियो देखना अनिवार्य है, किसी भी हाल में देखना है, ठीक है। और उसके बाद से अगला टास्क है क्लास टेंथ के उर्दू का सब्जेक्टिव मैराथन वीडियो, यानी कि एक ही वीडियो में मैं आप लोगों को जो टेंथ क्लास के उर्दू का सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कराई थी वो भी ज़रूर देखिएगा। और इसका भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, मतलब जितना भी मैं यहाँ पर लिखी हूँ ये सभी वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोगों को ढूंढने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा, ठीक है। तो टेंथ क्लास के उर्दू के सब्जेक्टिव मैराथन वीडियो देख लीजिएगा, यानी कि पूरा सब्जेक्टिव एक ही वीडियो में कंप्लीट करा चुकी हूँ, इससे आप लोगों का ऑब्जेक्टिव कंप्लीट और इससे आप लोगों का सब्जेक्टिव कंप्लीट। उसके बाद से बात आती है उर्दू ग्रामर की, क्योंकि ऐसा तो हो ही नहीं सकता है कि उर्दू ग्रामर से क्वेश्चन ना पूछे। तो उर्दू ग्रामर का टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं कराई थी कुछ दिन पहले, तो ये वाला वीडियो ज़रूर देख लेना है आप लोगों को, लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं, ठीक है। तो उर्दू ग्रामर का यानी कि उर्दू कवायद का टोटल में टॉप 200 ऑब्जेक्टिव, टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। और पता है यही वाला वीडियो देखकर जो है ना ट्वेल्थ वाले भी गए थे और उनका रिव्यू देखेंगे आप, दिल खुश हो जाएगा। मतलब कि ये 200 ऑब्जेक्टिव में जो उर्दू ग्रामर का कराई थी ना, इसी में से ट्वेल्थ के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिला था और कुछ कुछ ऐसा क्वेश्चन था जो कि बिल्कुल हूबहू फाइनल एग्जाम में पूछ दिया गया था। सोचिए उर्दू ग्रामर में यानी कि उर्दू कवायद में गेस क्वेश्चन कराना ये काफ़ी मुश्किल काम होता है और इसी वजह से मैं बोल रही हूँ कि टॉप 200 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसको देख कर जाना है, इससे आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन रहेंगे। तो यहाँ तक तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखिए ये जो लास्ट वीडियो है ना, complete Urdu grammar in one video, इस वीडियो को अगर आप टाइम मैनेजमेंट कर पा रहे हैं, यानी कि ये सभी वीडियो को देख लेने के बाद, ये सारे टॉपिक पर कमांड कर लेने के बाद अगर आपके पास समय मिल रहा है ना, तो आप इस वीडियो को भी ज़रूर देखिए, complete Urdu grammar in one video, ठीक है ना। यानी कि इस वीडियो में मात्र एक वीडियो में मैं टोटल उर्दू ग्रामर यानी कि उर्दू कवायद को कंप्लीट करा चुकी हूँ। अगर आप इस एक वीडियो को देखकर जाते हैं ना, तो मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि एक भी उर्दू कवायद का क्वेश्चन आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, हर एक क्वेश्चन को एकदम करेक्ट सही सही बना कर आएंगे, ये मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ। तो अगर आप लोगों के पास समय बच जा रहा है, ठीक है ना, यानी कि अगर आप टाइम मैनेजमेंट कर पा रहे हैं, आप लोगों के पास एक्स्ट्रा समय बच रहा है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसका भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, complete Urdu grammar in one video, यानी कि एक ही वीडियो में पूरा उर्दू ग्रामर कंप्लीट। तो ये हो गई उर्दू की बात, यानी कि कल के उर्दू सब्जेक्ट के लिए, उर्दू के एग्ज़ाम के लिए आज का ये पूरा टास्क है। आज आप लोगों को ये ये पूरे प्लानिंग के साथ चले, यानी कि ये सारे टास्क को कंप्लीट करना है।
ये हर एक टॉपिक पर आप लोग का कमांड होना चाहिए। ये एक भी वीडियो मिस मत कीजिएगा आज। आज ये पूरा वीडियो देख लीजिएगा और सभी वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, ठीक है ना। और मैं पूरे विश्वास के साथ कह रही हूँ कि आज का ये पूरा स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं, यानी कि पूरा आज का ये टास्क कंप्लीट करते हैं, तो कल का आप लोग का एग्ज़ाम एकदम धुआंधार जाने वाला है, एकदम ज़बरदस्त। आप लोग खुद हमारे इसी वीडियो के कमेंट में आकर कहेंगे कि वाह मैम क्या आप बताई थी, मतलब स्ट्रेटजी। तो ये आप लोग को स्ट्रेटजी फॉलो करना है, ये सारे वीडियो को देख लेना है, ठीक है ना। और तब जब आप लोग का कल एग्ज़ाम हो जाए ना, तो इसी वीडियो पर आप लोग कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करके लिख कर बताइएगा कि हाँ मैम आप सही बताई थी, सारा क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। डन, डील डन। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये तो हो गया उर्दू सब्जेक्ट का। अब आगे बढ़ते हैं। इसी तरह हर एक सब्जेक्ट का मैराथन वीडियो लाया जा रहा है, हालांकि कोई कोई ऐसा सब्जेक्ट है जिसका भी बाकी है, जैसे कि टेंथ क्लास के नॉन हिंदी का तो मैं संपूर्ण सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा चुकी हूँ, यानी कि एक ही वीडियो में पूरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट, और उसका भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। तो जिस दिन आप लोगों के नॉन हिंदी का एग्जाम है ना, उसके एक दिन पहले नॉन हिंदी का पूरा ऑब्जेक्टिव का मैराथन, सब्जेक्टिव का मैराथन देखकर ज़रूर जाइएगा। और यहाँ तक कि हिंदी ग्रामर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी मैराथन वीडियो बहुत जल्द अपलोड होने वाला है, तो वो देखिए नॉन हिंदी के एग्जाम से पहले भी सारा हिंदी ग्रामर का, और जैसा कि सब्जेक्टिव तो हो चुका है और ऑब्जेक्टिव का ये कंप्लीट करा दिया जाएगा। तो सब्जेक्टिव मैराथन हो चुका है और उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। अब सिर्फ बचा है नॉन हिंदी का ऑब्जेक्टिव और हिंदी ग्रामर का ऑब्जेक्टिव, तो टेंशन नहीं लीजिए, अभी बहुत जल्द कल ही हो सकता है कि टेंथ क्लास के नॉन हिंदी का ऑब्जेक्टिव का मैराथन वीडियो अपलोड हो जाए, बहुत जल्द हो जाने वाला है। तो ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हो जाएगा और सब्जेक्टिव तो हो ही गया है, अब हिंदी ग्रामर का ऑब्जेक्टिव वो भी बहुत जल्द हो जाएगा, आप लोग टेंशन ना लें। तो हिंदी नॉन हिंदी का तो टेंशन खत्म। अब आगे बढ़ते हैं क्लास टेंथ के साइंस का, तो इसका भी टेंशन खत्म किया जा चुका है, यानी कि टेंथ क्लास का पूरा साइंस भी कंप्लीट कराया जा चुका है। लिंक इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। यानी कि टेंथ क्लास का पूरा फिजिक्स एक वीडियो में कंप्लीट, यानी कि फिजिक्स का महामैराथन करवाया गया था, उसी तरह केमिस्ट्री का, उसी तरह बायोलॉजी का, ठीक है ना। और फिर, फिर हर एक सब्जेक्ट यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कराया गया था, यानी कि एक ही वीडियो में जो फिजिक्स कंप्लीट कराया गया था, यानी कि पूरा फिजिक्स ऑल चैप्टर फिजिक्स का एक ही वीडियो में कंप्लीट, एक ही वीडियो में पूरा केमिस्ट्री का चैप्टर कंप्लीट, एक ही वीडियो में पूरा बायोलॉजी का चैप्टर कंप्लीट, उसी तरह एक ही वीडियो में पूरे फिजिक्स के ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट कराया गया था, उसी तरह एक ही वीडियो में पूरा केमिस्ट्री के ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट कराया गया था, और उसी तरह एक ही वीडियो में पूरा बायोलॉजी के ऑब्जेक्टिव को कंप्लीट कराया गया था। तो अभी तो आप लोग को कंटेंट देखने का समय नहीं है, आप लोग सिर्फ ऑब्जेक्टिव वीडियो देख लीजिए, यानी क्लास टेंथ के साइंस का जो ऑब्जेक्टिव वीडियो है, जैसे कि फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव, केमिस्ट्री का ऑब्जेक्टिव इन वन वीडियो और बायोलॉजी का ऑब्जेक्टिव इन वन वीडियो, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों का ऑब्जेक्टिव जो है ना एक एक वीडियो में कंप्लीट कराया गया है। फिजिक्स का हमारे द्वारा, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का इबाद सर के द्वारा कंप्लीट कराया गया है। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। मतलब साइंस में ये तीनों सब्जेक्ट है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, तीनों का ऑब्जेक्टिव हो चुका है और लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला जा चुका है। ठीक है, एक ही वीडियो में पूरा फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव, एक ही वीडियो में पूरा केमिस्ट्री का ऑब्जेक्टिव और एक ही वीडियो में पूरा बायोलॉजी का ऑब्जेक्टिव। तो ये तीन वीडियो देखेंगे, आप लोगों का साइंस का ऑब्जेक्टिव का टेंशन खत्म, ठीक है ना। और अगर आप सोच रहे होंगे कि सब्जेक्टिव का क्या होगा, तो सब्जेक्टिव के लिए तो मतलब थ्योरी के लिए आप लोगों का पूरा चैप्टर मतलब कि एक ही वीडियो में पूरा फिजिक्स कंप्लीट कराया गया था, तो अगर आप उस वीडियो को देखते हैं तो उससे आप लोग का सब्जेक्टिव क्लियर हो जाएगा। उसी तरह केमिस्ट्री और उसी तरह बायोलॉजी, ठीक है ना। तो ये हो गया साइंस की बात। अब आगे बढ़ते हैं एसएसटी की बात। तो एसएसटी भी इसी तरह अमित सर के माध्यम से कंप्लीट कराया गया है, यानी कि एक ही वीडियो में पूरा हिस्ट्री कंप्लीट, एक ही वीडियो में पूरा ज्योग्राफी कंप्लीट, एक ही वीडियो में पूरा इकोनॉमी कंप्लीट, एक ही वीडियो में पूरा पॉलिटी कंप्लीट। तो इस तरह करके एसएसटी भी कंप्लीट कराया जा चुका है और इसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप लोग वीडियो देख लीजिएगा। तो एसएसटी का भी टेंशन खत्म। अब आगे बढ़ते हैं क्लास टेंथ के मैथ की। तो मैथ का जो प्लेलिस्ट बना हुआ था class tenth math session 2023-24, तो वो प्लेलिस्ट का लिंक इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। उसमें अभी जैसा कि मैथ का जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जो आप लोग के प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं मैथ से और जो बार बार क्वेश्चन रिपीट होते हैं और जो आप लोग के एग्जाम में इस बार क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक अमित सर के माध्यम से कवर कराया जा रहा है। तो आप लोग मैथ का भी वीडियो स्किप मत कीजिएगा, हर एक वीडियो को देखिएगा, एक भी वीडियो आप लोग को मिस नहीं करना है, ठीक है ना। अब लास्ट बात आती है क्लास टेंथ के इंग्लिश की। तो इंग्लिश तो बहुत ज़्यादा आसान होता है ना टेंथ क्लास में, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग इंतज़ार कीजिए। इंग्लिश का भी आप यूँ कह सकते हैं जो ग्रामर होता है और इंग्लिश का कंप्लीट मैराथन चला दिया जाएगा, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। तो यहाँ पर सारे सब्जेक्ट का मैं आप लोगों को स्ट्रैटेजी बता दी। बस आप लोग को क्या करना है, जिस दिन जिस सब्जेक्ट का एग्जाम है उसके एक दिन पहले उस सब्जेक्ट की तैयारी करनी है, पूरा वीडियो देखना है, रिवीजन करना है और अगले दिन जाकर एग्जाम देना है। एकदम खुशी खुशी एग्जाम देना है, कोई घबराने वाली, कोई टेंशन देने वाली लेने वाली और या फिर देने वाली बात नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, यहाँ पर एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि जब आप एग्ज़ाम देकर एग्ज़ाम हॉल से बाहर निकल आए और वापस अपने घर चले आए, तो फिर आप लोग को ये नहीं सोचना है कि हमारा एग्ज़ाम बहुत ख़राब हो गया, मेरा दो क्वेश्चन छूट गया या फिर एक क्वेश्चन छूट गया, और उसी टेंशन में नहीं डूबे रहना है, क्योंकि जो हो गया उसे आप बदल नहीं सकते हैं। अब क्या उसको टेंशन लेकर बैठे रहेंगे कि ओ माई गॉड हमारा इतना क्वेश्चन छूट गया, काश मैं बना लिया होता या फिर काश मैं बना ली होती, आज का तो मेरा बहुत ख़राब एग्ज़ाम गया, एक क्वेश्चन छूट गया या फिर दो क्वेश्चन छूट गया। ऐसा नहीं करना है, क्योंकि आप पास्ट में जाकर उस चीज़ को बदल तो नहीं सकते हैं, टाइम को वापस पीछे तो नहीं कर सकते हैं ना। जो हो गया वो हो गया, आपका एग्ज़ाम जैसा भी गया, अब उसके बारे में आपको नहीं सोचना है, यानी कि पास्ट के बारे में आप लोगों को नहीं सोचना है और ना ही टेंशन लेना है। अब फिक्र करनी है आपको प्रेजेंट की और फ्यूचर की, यानी कि अब आपका जो नेक्स्ट एग्ज़ाम होने वाला है उसकी तैयारी करनी है। आप जो पिछला एग्ज़ाम हुआ उसके बारे में सोचकर आप अगले एग्ज़ाम की तैयारी करना क्या छोड़ देंगे? तो इस तरह आप अगले जो एग्ज़ाम होने वाला है उसको आप बर्बाद करें, उसको और ख़राब कर रहे हैं।
तो आपको ऐसा नहीं करना है, जो हो गया वो हो गया, अब उसके बारे में सोचना बंद कीजिए। अगले एग्ज़ाम, जो अगले सब्जेक्ट का एग्ज़ाम होने वाला है उस सब्जेक्ट की तैयारी कीजिए। तो I hope आप लोगों को हमारी सारी बातें समझ में आई होंगी, वीडियो अच्छा लगा और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया है तो लाइक करके जाहिर करें, फटाफट लाइक कर दे अभी तक लाइक नहीं की है तो, और जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं, छोटे बड़े भाई बहन, चारों तरफ शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।